की जो कावड़ है 16 अगस्त को सुबह नौ बजे।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल भक्ति की शक्ति में। जैसा कि आप सभी लोग चल जानते हैं, सावन का यह बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा इस महीने पर शिव भक्तों पर बनी रहती है। तो भगवान भोलेनाथ आप सभी शिव भक्तों के परिवार पर अपनी असीम कृपा बनाए रहे, इसी कामना के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम आपको तीन नए उपायों के बारे में बताएँगे, जिससे आपके जीवन की सारी समस्याएँ खत्म होगी, आपके परिवार में सुख, शांति और समृद्धि आएगी। जो भी नए दर्शक हमारे चैनल से जुड़े होंगे, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन ज़रूर दबा देंगे ताकि ऐसी ही जानकारी आप लोगों तक आती। तो चलिए हम पहले उपाय पे चलते हैं। अगर आपके जीवन में एक एक के बाद एक समस्या आ रही है, परिवार की, नौकरी की या फिर किसी भी प्रकार की समस्या है, तो ये पहला उपाय उन लोगों के लिए विशेषकर है, अवश्य देखें। आपको दीपक लेना है मिट्टी का और फिर उसमें गोल बाती रखनी है। ध्यान रखें, लंबी बाती नहीं होनी चाहिए, गोल बाती होनी चाहिए। और कितनी गोल बाती? दो गोल बाती होनी चाहिए। और उस दोनों गोल बाती के जो ऊपर का सिरा होता है, जिसमें कि हम लोग जलाते हैं, उन दोनों को एक कर देना है और दोनों को एक बाती बना लेना है। और फिर उसमें गाय का घी डालना है दीपक में और फिर उस दीपक को प्रज्वलित करना है। फिर आपको साबुत चावल ले लेने हैं अक्षत वाले, और लेना है आपको एक लोटा जल, और ये सब लेके आपको बेलपत्र पेड़ के नीचे पहुँच जाना है। और ये उपाय आपको सोमवार के दिन करना है। ये उपाय आपको शाम के समय, प्रदोष काल के समय करना है और कुंभकेश्वर महादेव जी का नाम लेके करना है। फिर बेलपत्री पेड़ के नीचे आपको वो दीपक प्रज्वलित कर देना है और फिर वहाँ दो मिनट आपको बैठना है और अपना उत्तर दिशा की ओर मुख करके फिर अपना नाम और गोत्र बोलना है। अपनी समस्याएँ उस महादेव जी से कामना करना है। फिर अपनी कामना बोलने के बाद एक चावल का दाना आप उस दीपक में डालकर उस बेलपत्री पेड़ के नीचे एक जो बाती है वो वहाँ पे रहने दीजिए और एक बाती आपको अपने घर लेके आ जाना है। ये उपाय आपको दो से तीन बार सोमवार आप करें, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। आशा करती हूँ आपके हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको।